रायपुर ज़िले का चुनाव में अभी इकतीस तारीख तक तो ये मतदाता जो सदस्य बनाए हैं, वो सदस्यता को जमा करेंगे और सात तारीख को ही मतलब अंतिम प्रकाशन करने के बाद में तिथि का घोषणा कर दिया जाएगा, जो प्रत्याशी हैं उनका विधिवत। और चौदह जून को, चौदह जून को जो प्रत्याशी उनका मतदान होगा और मतदान के बाद में वहाँ पे मतगणना की जाएगी और गणना करने के बाद में तत्काल जो निर्वाचित जिला अध्यक्ष रहेंगे उसकी घोषणा कर दी जाए। नहीं, चुनाव क्या है कि अभी तो साल भर हुआ, हमारा जो पूर्व अध्यक्ष था तत्कालीन, है ना भाई, इदरीस खान थे और वो रिटायर हुए। रिटायर होने के बाद तत्काल हमारे राम, यहाँ पे रामचंद्र तांडी जी जो अधीक्षक हैं, उनको हम लोगों ने मनोनीत, हमारे प्रदेश अध्यक्ष द्वारा मनोनीत किया गया था। अभी तक चुनाव इसलिए नहीं हुआ कि कोविड था, कोविड पीरियड में भी कोविड का हम लोगों को पालन करना था। नहीं, इसमें कोई मानदेय की व्यवस्था नहीं होती है, है ना भाई। जिला अध्यक्ष रहेगा, उसका निश्चित रूप से एक सक्रिय सदस्य होता है हमारे यहाँ।
जय जोहार छत्तीसगढ़, आपने देखा था news72। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, हम आज रायपुर के व्हाइट हाउस के सामने हैं और हमारे साथ अजय तिवारी जी जुड़ेंगे। जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं, प्रदेश के सबसे बड़े संगठन तृतीय वर्ग कर्मचारी संघ के जिला अध्यक्ष रायपुर शाखा के चुनाव को लेकर काफ़ी समय से लोग कयास लगा रहे हैं कि वो चुनाव कब होगा और जी आर चंद्रा जी द्वारा भी 26 जून से पहले चुनाव करने की भी बात कही गई थी और मुख्य निर्वाचन अधिकारी अजय तिवारी जी को उसमें बनाया गया है। तो हम सीधा चर्चा में जुड़ेंगे अजय तिवारी जी से, किस तरह का ये चुनाव होगा, क्या-क्या प्रक्रिया है। तो आइए हम सीधा चर्चा में जुड़ते हैं। तिवारी जी, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल news72 में।
धन्यवाद सौरभ जी, बहुत बहुत आपको।
तिवारी जी, चुनाव की प्रक्रिया क्या होती है? सबसे पहले चुनाव की जो पूरी प्रक्रिया उसके बारे में थोड़ा प्रकाश डालें।
देखिए, छत्तीसगढ़ प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ पंजीयन क्रमांक 249, ये हमारा एक रजिस्टर्ड कर्मचारी संगठन है, मान्यता प्राप्त कर्मचारी संगठन है और हमारे इसमें तीन वर्ष के लिए चुनाव होता है, जिले का, तहसील का, ब्लॉक का। और लोकतंत्र में हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष होता है उनका भी चुनाव जिले के अध्यक्षों द्वारा की जाती है। इस तरीके से लोकतंत्र में की गई व्यवस्था के तहत रायपुर ज़िले में भी तीन वर्ष से ज़्यादा हो चुके हैं। हमारे जो वर्तमान जिला अध्यक्ष थे रहे तत्कालीन जिला अध्यक्ष इदरीस खान थे, वो रिटायर हो गए हैं, उसके बाद से पद खाली है, उसमें अभी उनका मनोनयन किया गया था श्री रामचंद्र तांडी जी का। तो अब विधिवत यहाँ पे चुनाव की जा रही है और यह चुनाव तीन वर्ष तक का रहेगा। और हमारे श्री आर जी, हमारे श्री जी आर चंद्रा जी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, इनका भी लोकतांत्रिक ढंग से चुनाव हुआ था, दुर्ग में हुआ था। इनके पूर्व मैं प्रदेश अध्यक्ष था और अब उनके द्वारा श्री जी आर चंद्रा द्वारा मुझे मुख्य निर्वाचन अधिकारी रायपुर जिला का बनाया गया है और सहायक निर्वाचन अधिकारी श्री आलोक जाधव को बनाया गया है। तो हम लोग मिल करके रायपुर जिला का निर्वाचन कराएंगे।
तो तिवारी जी, इसकी पात्रता क्या होगी? कौन लोग मत करेंगे इसमें? जो जितने भी शासकीय कर्मचारी हैं उसमें कौन-कौन है जो मत का प्रयोग करेंगे?
देखिए, रायपुर जिले में चार तहसील हैं और चारों तहसील हैं, जैसे तिल्दा हुआ, अभनपुर हुआ, आरंग हुआ, धरसीवा हुआ।
ये भी यहाँ पे मतदान करेंगे, यहाँ के जो सदस्य हैं। और रायपुर जिला में जितने भी कर्मचारी हैं, शासकीय कर्मचारी जो क्लास थ्री से संबंधित हैं, तृतीय वर्ग कर्मचारी संघ की पात्रता रखते हैं, है ना, जिसमें लिपिक भी आते हैं, शिक्षक भी आते हैं, जो हमारे सदस्य हैं, वो सारे सदस्य इसमें मतदान करेंगे। और जो हमारे मतदान करेंगे वो साथी मतलब यहाँ करेंगे, उनके लिए हम लोग पोलिंग बूथ बनाएंगे, मतदान केंद्र बनाएंगे, इस तरीके से व्यवस्था यहाँ की जाएगी।
तो तिवारी जी, अगर संख्या की बात करें तो कितने होंगे मतदाता, कितने होंगे इस बार?
अब ये तो अभी स्पष्ट नहीं हुआ है। अभी क्या हो रहा है कि मतदाता बनाया जा रहा है। अभी इसमें हमारा जो 31 मई 2023 में जो सदस्य बनाए जाएंगे, उस सदस्यता के आधार पर मतदा मतदाता सूची तैयार की जाएगी। और इसका जो अभी हम लोग किए हैं वो 31 मई 2023 में जो सभी लोग मतदाता अभी जो सदस्य बनाएंगे उसको जमा करेंगे, उसके आधार से मतदाता सूची तैयार की जाएगी और उस पर फिर निर्वाचन किया जाएगा।
तो तिवारी जी, अगर हम कार्यकाल की बात करते हैं तो जो जिला अध्यक्ष होंगे उनका कार्यकाल कितना होगा और उनके जो कार्यक्षेत्र होंगे, शक्तियां होंगी, उसके बारे में थोड़ा।
देखिए, जिला अध्यक्ष जो है वो अपने रायपुर जिला के संपूर्ण जिले का, उनके जो क्लास थ्री के सदस्य होंगे उन पे उनके तहसील भी है, है ना, चार तहसील जो रायपुर जिला में है, और जो रायपुर राजधानी भी हमारा नवा रायपुर भी आता है, उसमें भी जो हमारे क्लास थ्री के सदस्य होंगे, उन सारे लोगों की जो समस्या आती है उन समस्याओं को लेकर के वे अधिकृत रहेंगे कि उनके समस्याओं का निराकरण करने के लिए, अधिकारियों से मिलने के लिए, और जो भी शासन के द्वारा जो त्रुटियां होती है या जो आंदोलन करना होता है प्रदेश अध्यक्ष द्वारा छत्तीसगढ़ प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ का, तो उन पे उनका अपने जिले में पूरा कार्य करने का उनका ये कार्य क्षेत्र रहेगा और वो स्वतंत्र रहेंगे। और यह कार्यकाल तीन साल का रहेगा। और अभी तो चुनावी वर्ष भी आ गया है और हम लोगों का आंदोलन भी किया करना है। और हमारे छत्तीसगढ़ प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ जिसका पंजीयन क्रमांक टू फोर नाइन है, उनके प्रदेश अध्यक्ष जी आर चंद्रा जी हैं, वो सभी जिला में अभी जा रहे हैं और जा कर के मीटिंग भी तय कर रहे हैं और लोगों की राय भी ले रहे हैं। और हम लोगों के एक बड़ा आंदोलन भी होने वाला है अपने मांगों को लेकर के, जिसमें महंगाई भत्ता, चार पर वेतनमान है, लिपिकों का, शिक्षकों का, स्वास्थ्य का एवं अन्य ऐसे बहुत से संवर्ग के कर्मचारी साथी हैं जिनकी वेतन विसंगतियां हैं और उनकी पिंगुआ कमेटी जो बनाई गई है, अभी तक उन्होंने कमेटी बना ली लेकिन अभी अपना निर्णय को सार्वजनिक नहीं किया है। तो इन सारे मुद्दों लेकर के आंदोलन भी किया जाना है। और हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी आर चंद्रा जी सभी जिला में जा करके, हमारे लोकतंत्र जिला में भी होता है, तहसील भी में होता है, हर जगह भी चुनाव की ये प्रक्रिया जारी है।
अगर हम तिवारी जी बात करते हैं तो जो जिला अध्यक्ष बनेगा उसके लिए क्या कोई मानदेय की भी व्यवस्था होती है?
नहीं, इसमें कोई मानदेय की व्यवस्था नहीं होती है, है ना भाई। जिला अध्यक्ष रहेगा, उसका निश्चित रूप से एक सक्रिय सदस्य होता है हमारे यहाँ, सक्रिय सदस्य, आजीवन सदस्य, तो उनका सक्रिय सदस्य, आजीवन सदस्य का होना अनिवार्य रहता है और उनके प्रस्तावक समर्थक का भी सक्रिय सदस्य और आजीवन सदस्य का होना अनिवार्य रहता है। और ये हमारे संगठन में ऐसा कोई मानदेय की व्यवस्था नहीं है।
और तिवारी जैसे जिस किसी को लड़ना है अगर चुनाव जिला अध्यक्ष के लिए तो उसके लिए क्या पात्रता रहती है, अगर तो उसके लिए क्या
और उनके लिए है कि भाई वो संगठन का मूल सदस्य हो, दूसरा बात वो संगठन का सक्रिय एवं आजीवन सदस्य हो, संगठन पे निष्ठा रखता हो, संगठन विरोधी कोई कार्य ना करे, ऐसी उनकी योग्यता होनी चाहिए और वो जो जुड़े हैं उनका रहता है।
तिवारी जी, अभी तक तो चुनाव हो जाने थे, क्या कारण था कि इतना समय लग गया चुनाव होने?
नहीं, चुनाव क्या है कि अभी तो साल भर हुआ, हमारा जो पूर्व अध्यक्ष था तत्कालीन, है ना भाई, इदरीस खान थे और वो रिटायर हुए। रिटायर होने के बाद तत्काल हमारे राम यहाँ पे रामचंद्र तांडी जी जो अधीक्षक हैं, उनको हम लोगों ने मनोनीत, हमारे प्रदेश अध्यक्ष द्वारा मनोनीत किया गया था। और अभी चुनाव में उसके बाद भी चुनाव की प्रक्रिया सदस्यता बनानी पड़ती थी, इनकी प्रक्रियाएँ होती है, उन प्रक्रियाओं को पूर्ण करने के बाद में यह निर्वाचन होता है। और अभी तक चुनाव इसलिए नहीं हुआ कि कोविड था, कोविड पीरियड में भी कोविड का हम लोगों को पालन करना था, तो अभी ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, साल भर भी नहीं हुआ है, तो निश्चित समय में हो रहा है ये चुनाव।
तिवारी जी, डेट आ गए हैं, डेट के बारे में अगर हमारे चैनल के माध्यम से आप बताना चाहें कितने तारीख को होगा इस बार जिला अध्यक्ष का चुनाव जो रायपुर जिला का बच गया?
हम्म, रायपुर जिले का चुनाव में हम लोग ये अभी इकतीस तारीख तक तो ये मतदाता जो सदस्य बनाए हैं वो सदस्यता को जमा करेंगे एक तारीख को। एक तारीख के जमा करने के बाद पाँच तारीख को मतदाता सूची का प्रथम प्रकाशन होगा पाँच जून को, और छः जून को मतदाता सूची का उस पर प्रथम प्रकाशन पे आपत्ति दावा आमंत्रित की जाएगी और छः जून को मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन किया जाएगा। उसके बाद में सात तारीख को, सात जून को, सात जून से हमारी प्रक्रियाएं शुरू होगी। उसमें हम लोग उसी दिन पूरी प्रक्रियाएं रखे हुए हैं। सात जून को पहले हम लोग आवेदन नामांकन फॉर्म देंगे, उसके बाद नामांकन फॉर्म का स्क्रूटनी होगी, उसके बाद में फिर उसका प्रकाशन होगा, आपत्ति दावा आमंत्रित की जाएगी, आपत्ति दावा का निराकरण किया जाएगा और निराकरण करने के बाद में नाम वापसी का भी समय तय की गई है और नाम वापसी के बाद में वैध जो प्रत्याशी है उनका प्रकाशन किया जाएगा। ये सब सारी प्रक्रियाएं सात तारीख को होगी और सात तारीख को ही मतलब अंतिम प्रकाशन करने के बाद में तिथि का घोषणा कर दिया जाएगा जो प्रत्याशी हैं उनका विधिवत। और चौदह जून को, चौदह जून को जो प्रत्याशी हैं उनका मतदान होगा और मतदान के बाद में वहाँ पे मतगणना की जाएगी और गणना करने के बाद में तत्काल जो निर्वाचित जिला अध्यक्ष रहेंगे उसकी घोषणा कर दी जाएगी।
तो उसी दिन चौदह तारीख को ही शाम तक हमें पता लग जाएगा कि रायपुर जिला अध्यक्ष कौन है।
चौदह तारीख को ही घोषणा कर जी जी हाँ जी, उस दिन पता चल जाएगा कि हमारा जिला अध्यक्ष रायपुर का कौन रहेगा।
तिवारी जी, अगर मीडिया के माध्यम से कर्मचारी उससे अगर कुछ कहना चाहें आप तो कह सकते हैं।
मीडिया के माध्यम से मैं हमारे समस्त छत्तीसगढ़ प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ के, जिनका पंजीयन क्रमांक 249 है, उनसे यह अपील करना चाहता हूँ कि भाई ये निर्वाचन लोकतांत्रिक तरीका से करें और सौहार्दतापूर्ण माहौल में करें, किसी बिना वैमनस्यता के, खिलाड़ी भावना से, और इसमें एक सब लोग निष्पक्ष होकर के, चुनाव तो सभी में होता है, जो जितने भी प्रत्याशी, हमारा लोकतंत्र का यह तरीका भी है, तो मैं उन सारे लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि भाई बिना भेदभाव के, बिना मन मुटाव के सब आपसी में मिलजुल के, और ये बहुत ही अच्छा तरीका है लोकतांत्रिक तरीका में चुनाव का होना। मैं उन सब अपील करता हूँ कि वो सभी लोग मतदान में भाग लें और सहयोग करें शांतिपूर्ण ढंग से। और मैं आपका भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि आप न्यूज़ 72 से आपने जो ये हमें मौका दिया और इस आपके माध्यम से हमारे सारे सदस्यों को भी ये अपील पता चल जाएगा भी कि वो अपना मतदान निश्चित रूप से करें।
ये थे हमारे साथ अजय तिवारी जी, मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं रायपुर जिला शाखा का जो चुनाव होगा। तो अजय तिवारी जी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया news72 को। तो तृतीय वर्ग कर्मचारी संघ चुनाव से संबंधित सभी जानकारी को आप लोग देखते रहिए news72 में। हम फिर किसी विशेष मेहमान से आप लोगों को रूबरू कराएंगे, तो आप लोग देखते रहिए news72। मैं सौरभ नायक, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।